हलो व्यूवर्स, आज मैं आपको बताने जा रही हूँ रिंकल्स और फाइन लाइन से चुटकारा पाने के कुछ आसान घरेली उपआए पहला उपआए है लेमन यानी नीमबू दोस्तों नीमबू हमारी स्किन के लिए एक एस्क्रिंजिंट का काम करता है ये स्किन को क्लेंज तो करता ही है, साथ ही साथ उसे टाइट भी करता है लेमन जूस से अपने फेस पर मसाज कीचे 20 मिनट के बाद ठंडे पानी से चहरा धो दीचे बेस्ट रिजर्ट्स के लिए डेली इस रेमेडी को यूज कीचे नेक्स्ट रेमेडी इस कैबिच यानी बंदगोबी बंदगोबी भी रिंकल से चुटारा पाने का एक असरदार उपाई है कैबिच जूस हमारी फेशिल मसल्स को टाइटन करता है कैबिच जूस से फेस पर मसाज कीचे और जब ये सूख जाए तो गुनगुने पानी से चहरा धो दीजे तीस दिन तक अगर ये रेमेडी आप डेली यूज करेंगे तो चहरे से फाइन लाइन्स और रिंकल्स गायब हो जाएंगे नेक्स्ट इस पापाया पैक पापाया के पल्प को अच्छे से मैश कर लीजे और उसमें आधा चम्मत शहद मिलाईए इस फेस पैक को 20 मिनट के लिए चहरे पर लगाईए और फिर ठंडे पानी से चहरा धो दीजे इसे आप हफते में दो बार यूज कीजे रिंकल्स और फाइन नाइम धीरे धीरे दिखना बंद हो जाएंगे एग वाइट भी एजिंग स्किन को क्योर करने के लिए बहुत ही बेनेफिशिल है एग वाइट में थोड़ा सा कोकोनट ओयल निक्स कीजे और फेस पर अपलाई कीजे सूखने पर चहरा धो दीजे कोकनट ओयल स्किन को मॉस्चुराइज करता है और एग वाइट स्किन को हाइडरेट करता है साथ ही साथ स्किन की इलास्टिसिटी को भी मेंटेन करता है इसके अलावा पाइनेपल भी एजिंग प्रोसेस को स्लो कर देता है तो पाइनेपल को आप अपनी डेली डाइट में जरूर शामिल कीजे या फिर पाइनेपल जूस को अपने फेस पर अपलाए भी कर सकते हैं इसके अलावा गुलाब जल, बेसन, शहद और हल्दी मिलाकर एक पेस्ट तयार कर लीजिए और इस पेस्ट को 15 मिनट के लिए फेस पर लगाईए फिर धो दीजिए, बेस्ट रिजर्ट्स के लिए इस रेमेडी को आप डेली भी यूज़ कर सकते हैं इसके अलावा, हेल्दी और बैलेंस्ट डाइट लीजिए और स्मोकिंग, पॉलूशन, स्ट्रेस और डायरेक्ट सनलाइट से जहां तक होच सके बचिए तो ये थे रिंकल्स और फाइन लाइन से चुटकारा पाने के कुछ आसान घरेलू उपाए अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक के बटन पर क्लिक करना ना भूलिए और अधिक हेल्थ और ब्यूटी रिलेटेड होम रेमेडीज जानने के लिए आप मेरा चैनल भी सब्सक्राइब कर सकते हैं थेंक्यू